Hello and Welcome to TV का पताका दोस्तों, Big Boss Season 16 का हो रहा है Grand Finale लेकिन Grand Finale से आई है एक बहुत बड़ी ख़बर Grand Finale से पहले आखिर QMakers ने रखती प्रियांका के सामने एक बड़ी डिमांड ऐसी डिमांड जिसको सुनकर प्रियांका के उड़ गए होश हो गई प्रियांका शॉप्ट क्या है वो डिमांड आईए जानते हैं TV के पताका के इस वीडियो में उसके पहले अगर आपने नहीं किया है चैनल को सब्सक्राइब तो काइंडली डू सब्सक्राइब और नोट फोगेट तो प्रेस तो बेल आइकन दोस्तों बिग बॉस सीजन 16 में बिग बॉस के घर के अंदर 12 फरवरी को याने के रवी बार को होने वाला है फिनाले लेकिन ऐसे में मेकर्स ने ग्रैंड फिनाले से पहले प्रियांका के सामने एक ग्रैंड दिमांड रख दी है जी हाँ आप सही सुन रहे हैं ख़बरों की माने तो मेकर्स ने प्रियांका को कनफेशन रूम में बुलाया और कनफेशन रूम में बुलाकर प्रियांका से एक बड़ा सवाल किया दरसल मेकर्स ने प्रियांका से पूछा कि प्रियांका आप बिग बॉस के घर में इतने दिन रही है आप आपकी जर्णी बिग बॉस के घर में काफी लंबी थी आपने 134 दिन गुजा रहे हैं बिग बॉस के घर में लेकिन सवाल ये है कि अब फिनाले से पहले आपको एक और बड़ा ओफर दिया जा रहा है ट्रिपल के का ओफर यानि कि खत्रो के खिलाडी के अपकमिंग सीजन में पारिसिपेट करने का ओफर बिग बॉस ने प्रियांका से कहा कि प्रियांका हमने देखा कि आप घर में शेरों की तरह खेली हैं घर में प्रियंका आप शेरनी की तरह दहारती है, टास्क में जीजान लगा देती है और इसलिए बिग बॉस चाहते हैं कि अब आप दूसरे शो खत्रों के खिलाडी का भी हिस्सा बने खबरों की माने तो प्रियंका ने इस डेमांड के लिए हां करती है उसने बिग बॉस को बोला है कि बिलकुल मैं आपकी ये दिमांड करूँगी पूरी और पार्टिसिपेट करूँगी खत्रों के खिलाडी में लेकिन शायद अभी प्रियंका को कोई आइडिया नहीं है कि उनको घर से बाहर आने के बाद मिलने वाला है धेरो काम बज़ इस पर आप क्या कहना चाहेंगे कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताएं वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें